नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क में लायन सफारी का आनंद लेने के लिए पहुंचे पर्यटकों की धड़कनें उस समय बढ़ गई जब शेर खुद उनके बस के चक्कर लगाने लगे। मौजमस्ती के बीच तीस पर्यटकों से भरे बस में सन्नाटा छा गया। पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी से ओटीपी साझा करने मामले का जल्द ही खुलासा हो सकता है। मामले में पूछताछ करने के लिए आतंकवाद निरोधक दस्ता और एनआईए भुवनेश्वर पहुंची। एक फिनटेक कंपनी के साथ क्यूआर कोड के जरिए 14 करोड़ रुपए से अधिक की हेराफेरी हुई है। इस मामले में जांच अधिकारियों को चीनी लिंक होने का संदेह है। उनके सामने पहले ऐसा कोई मामला नहीं आया है, इसलिए उन्होंने इसकी जांच के लिए विशेषज्ञों की राय ली है। ओडिशा में क्राइम ब्रांच एसटीएफ को बड़ी सफलता हाथ लगी है। एसटीएफ ने ब्राउन शुगर डीलर किया है। उसके पास से 1100 ग्राम ब्राउन शुगर जब्त की गई है। इस पर एक करोड़ रुपए से अधिक की लागत आएगी। कांग्रेस ने डीएन ग्रुप और पटनायक सरकार पर मिलकर भूमि घोटाला करने का आरोप लगाया है। कांग्रेस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री कार्यालय के अधिकारी और मुख्यमंत्री के निजी सचिव ने सरकारी खजाने को हजारों करोड़ रुपए का नुकसान पहुंचाने की साजिश रची। भारत का खारे पानी का मगरमच्छ संरक्षण कार्यक्रम जो पिछले 48 वर्षों की सफलता की कहानियों में से एक है, वह वर्तमान में नई चुनौतियों का सामना कर रहा है। ओडिशा के भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान में बढ़ता संघर्ष संरक्षण प्रबंधन वर्तमान में बहस का सबसे नया मुद्दा है। अपराजिता षडंगी ने मुख्यमंत्री के निजी सचिव और पांच टी सचिव वीके पांडियन के विभिन्न जिलों के दौरों जनसभाओं को संबोधित करने पर मुख्यमंत्री को घेरा। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री की तबीयत खराब है तो उन्हें गद्दी छोड़ देनी चाहिए। ओडिशा के बालेश्वर और भद्रक के इलाकों में नेशनल हाईवे वाले लोगों से चोरी और डकैती करने वाले नौ आरोपियों को सोरो पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। बालेश्वर सदर के एसडीपीओ शशांक शेखर बेउरा ने बताया कि गिरफ्तार आरोपियों का यह गिरोह जमीन। ओडिशा सरकार के संस्कृति विभाग में अतिरिक्त मुख्य सचिव सत्यव्रत साहू ने कहा कि अगर आप ओडिशा में व्यापार कर रहे हैं तो आपको अनिवार्य रूप से उड़िया भाषा में नेमप्लेट लगाना होगा। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग, उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण और कपड़ा मंत्री पीयूष गोयल तीन दिवसीय दौरे पर यूके जाएंगे। इस दौरान वे अपने यूके समकक्ष से मुक्त व्यापार समझौते। उत्तर भारत के कई राज्यों में बीते दो दिनों से हो रही बारिश से कम से कम बारह लोगों की मौत हो गई है। वहीं भारतीय मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी ने अगले कुछ और दिनों तक बारिश का अलर्ट जारी किया है। असम के धेमाजी जिले में बाढ़ की स्थिति काफी गंभीर हो गई है। जानकारी के अनुसार बाढ़ के चलते लगभग अठारह हजार लोग प्रभावित हुए हैं। साथ ही जिले के चार राजस्व मंडलों के अंतर्गत आने वाले 48 गांव भी बाढ़ की चपेट में आ गए हैं।
देश के कई हिस्सों में भारी बारिश के कारण जनजीवन काफी अस्त व्यस्त हो गया है। इसके कारण उत्तर भारत की कई ट्रेनों की सेवा भी बाधित हुई है। यहां की लगभग 20 ट्रेनें प्रभावित हुई हैं। लगातार देश के कई हिस्सों में भारी बारिश के कारण निचले इलाकों में जलभराव हो गया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह रविवार को तीन दिवसीय आधिकारिक यात्रा पर मलेशिया जाएंगे। उनकी यात्रा का मुख्य उद्देश्य मलेशिया और भारत के बीच रक्षा सहयोग को गहरा करना है। बता दें कि राजनाथ सिंह और दातो सेरी मोहम्मद हसन साझा हित। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू कल से शुरू होने वाले दो दिवसीय विजिटर सम्मेलन का उद्घाटन करेंगी। 10 और 11 जुलाई को होने वाले दो दिवसीय इस सम्मेलन की मेजबानी राष्ट्रपति भवन ही करेगा। सम्मेलन की शुरुआत सोमवार को राष्ट्रपति के उद्घाटन भाषण से होगी। बीआरएस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने कहा कि तेलंगाना और महाराष्ट्र में रोटी बेटी का संबंध है। साथ ही उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र के साथ ही पार्टी उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में भी पार्टी का विस्तार करेंगे। चेन्नई में एक महिला की मोबाइल छीनने के दौरान ट्रेन से गिरकर मौत हो गई। महिला ट्रेन में फोन पर बात कर रही थी, तभी दो लोगों ने उससे मोबाइल छीनने की कोशिश की। इसमें महिला ट्रेन से प्लेटफॉर्म पर गिर गई। महिला के सिर में गंभीर चोटें आई थी। भाजपा के प्रति नरम रुख के उलाहने झेलती रही बसपा सुप्रीमो मायावती अब अपने तेवरों से यह संदेश देना चाहती हैं कि वह प्रस्तावित विपक्षी एकता में फिलहाल भले ही शामिल न हो, लेकिन भाजपा की प्रबल विरोधी हैं। गुजरात राज्यसभा चुनाव से पहले ही कांग्रेस ने अपनी हार मान ली है। नेताओं ने कहा कि पार्टी गुजरात में तीन सीटों के लिए कोई उम्मीदवार नहीं उतारेगी। यह निर्णय एक सौ बयासी सदस्यीय राज्य विधानसभा में पार्टी के अपर्याप्त प्रतिनिधित्व के कारण लिया गया है। विनियस में आयोजित होने वाले नाटो के दो दिवसीय शिखर सम्मेलन पर दुनिया की निगाह टिकी है। इस बैठक से पहले कई लोगों का मानना है कि नाटो में यूक्रेन को शामिल करने की जरूरत है। 31 जुलाई 2023 से पहले उन सभी लोगों को income tax return ITR file करना जरूरी है जो किसी न किसी रूप में कमाई कर रहे हैं। आज हम आपको बता रहे हैं कि आप ऑनलाइन आईटीआर कैसे फाइल कर सकते हैं। Bank of India share sale कार्य कर रहा है। इसके लिए बैंक को बोर्ड से पूंजी जुटाने की मंजूरी मिल गई है। इस शेयर सेल बैंक द्वारा सेबी के न्यूनतम शेयर होल्डिंग के नियमों का पालन करना है। तमन्ना भाटिया ने फिल्म इंडस्ट्री में एक्टिंग का दमखम दिखाया है।
बाहुबली में उनकी दमदार परफॉर्मेंस को अब तक कोई भूल न सका है। वहीं हालिया रिलीज हुई लस्ट स्टोरीज दो में उनकी एक्टिंग को पसंद किया गया। Film mission dead reckoning part one का अगला भाग अगले वर्ष जून में 2024 में रिलीज होगा। इस बात के कयास लगाए जा रहे हैं कि टॉम क्रूज की भूमिका एथन हंट की आखिरी फिल्म होगी। इस फिल्म को लेकर फैंस में काफी उत्साह है। बॉलीवुड एक्ट्रेसेस ने 8 जुलाई को अपना पैंसठवां जन्मदिन सेलिब्रेट किया। एक्ट्रेस ने बेटे रणबीर, बेटी रिद्धिमा और उनके ससुराल वालों के साथ इटली में बर्थडे का आनंद लिया। नीतू कपूर के बर्थडे तस्वीरें सामने आ चुकी हैं। Salman Khan Bigg Boss season दो को होस्ट कर रहे हैं। इस शो का तीसरा वीकेंड का वार एपिसोड टेलीकास्ट हुआ। इस दौरान सलमान ने एक एक घर सभी घर वालों से बात की। इन सबके पीछे Salman Khan की वायरल हो रही एक तस्वीर है जिसमें उनके हाथ में सिगरेट नजर आ रही है। टेलीविजन सीरियल ही श्वेता तिवारी ने फैंस के दिलों पर भी राज किया है। चालीस पार की उम्र में श्वेता आज भी सोशल मीडिया भी कोई पोस्ट शेयर पोस्ट शेयर उनके फैंस अपना दिल हार बैठते हैं। अगर आप भी कम कीमत पर शानदार बाइक खरीदने का प्लान बना रहे हैं तो ये खबर आपके लिए है। देश में इस समय लो बजट में कई दमदार मोटरसाइकिलें मौजूद हैं जो जो परफॉर्मेंस के मामले में बेहतर तो हैं ही, साथ ही साथ लुक में भी स्टाइलिश हैं। हार्ले डेविडसन के प्रेसिडेंट और सीईओ जोचेन जेट्स के अनुसार भारत में अपनी इंपोर्टेड बड़ी बाइक की बिक्री में बाधा डालने वाले उच्च सीमा शुल्क के कारण हार्ले डेविडसन देश में स्थानीय स्तर पर प्रोडक्शन प्रीमियम मॉडल पेश करने के लिए हीरो मोटोकॉर्प के साथ साझेदारी पर भरोसा कर रही है। जानकारी के मुताबिक upcoming Q आठ ई ट्रॉन ऑल इलेक्ट्रिक कार को बहुत से नए फीचर्स से लैस किया जाएगा। यह एक फेसलिफ्टेड ई ट्रॉन मॉडल होगा जिसके नाम के साथ Q8 प्रीफिक्स को जोड़ा गया है।